Hey everyone, welcome back to my channel Biopost. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं regarding Spemann and Mangold experiment. तो Spemann और मैनगोल्ड में चार अलग अलग एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए थे और उन चार ही एक्सपेरिमेंट से उन्होंने चार अलग अलग कंक्लूजन निकाले थे। तो हम एक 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 एक्सपेरिमेंट डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम Experiment No.1 discuss करेंगे और आने वाले वीडियो में हम बाकी के तीन एक्सपेरिमेंट्स डिस्कस करने वाले हैं। तो बेसिकली Experiment No.1, तो उन्होंने क्या किया, तो उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया था वो किया था सैलामेंडर के एग पर। तो उन्होंने क्या किया, सैलामेंडर का एग लिया, बाद में सैलामेंडर के एग में फर्टिलाइजेशन करवाया और जाइगोट फॉर्म किया, जाइगोट फॉर्म हुआ। अब जब जाइगोट फॉर्म हुआ तो जाइगोट फॉर्म होने के बाद क्या होता है, क्लीवेज स्टार्ट होता है। तो जब फर्स्ट प्लेन ऑफ क्लीवेज हुआ तो जो सैलामेंडर होते हैं या फिर जो एम्फीबियंस होते हैं उनमें जो फर्स्ट क्लीवेज होता है वो कैसा होता है, मेरिडोनल। अब मेरिडोनल मतलब क्या, अगर plane of cleavage from animal pole to vegetal pole जा रहा है, अगर plane of cleavage animal pole to vegetal pole जा रहा है, ऐसे क्लीवेज को हम क्या कहते हैं, मेरिडोनल क्लीवेज। अगर cleavage from left to right जा रहा है, फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, ऐसे क्लीवेज को हम क्या कहते हैं, इक्वेटोरियल क्लीवेज। तो जो एम्फीबियंस होते हैं तो एम्फीबियन में फर्स्ट क्लीवेज कहाँ से होता है, मेरिडोनल क्लीवेज। <clears throat> तो जब उन्होंने क्या किया Spemann ने, जो plane of first plane of cleavage होता है तो along with the first plane of cleavage उन्होंने एक लूप बनाया। अब ये लूप उन्होंने कैसे बनाया, तो उनकी जो छोटी बेटी थी उन, उनके उनका एक हेयर लेके उन्होंने ये लूप बनाया। So with the help of his daughter hair उन्होंने along with the plane of cleavage एक लूप बनाया। जैसे आप इस फिगर में देख सकते हैं कि यहाँ पे उन्होंने एक लूप बनाया along with the plane of cleavage. तो ये जो उन्होंने लूप बनाया था वो कैसा था, पार्शियली लूजन अप था, उन्होंने पार्शियली लूज रखा था, इतना टाइटन अप नहीं किया था वो लूप। तो जब उन्होंने ये लूप बनाया तो लेफ्ट साइड और राइट साइड अलग-अलग हो गए। अब जो राइट साइड थी तो राइट साइड में सारे न्यूक्लियस चले गए और जो लेफ्ट साइड थी उसमें एक भी न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं था। लेफ्ट साइड कैसी थी, नॉन न्यूक्लिएटेड साइड थी, और जो राइट साइड थी उसमें सारे न्यूक्लियस प्रेजेंट थे। अब न्यूक्लियस जो प्रेजेंट थे उनमें न्यूक्लियर डिविजन्स होते गए, सेल्स फॉर्म होते गए। अब जब ये जाइगोट 16 सेल स्टेज तक पहुंचा, जब ये जाइगोट 16 सेल स्टेज तक पहुंचा तब क्या हुआ, जो राइट साइड के जो सेल्स थे उसमें से एक सेल एस्केप होके कहाँ चला गया, लेफ्ट साइड में।
एस्केप होकर कहाँ चला गया, लेफ्ट साइड में। अब ऐसा क्यों हुआ? कि उन्होंने, क्योंकि उन्होंने जो लूप बनाया था वो कैसा था, पार्शियली लूजन अप, उन्होंने टाइट नहीं रखा था। इसकी वजह से क्या हुआ, एक सेल लेफ्ट साइड, एक सेल जो राइट साइड में प्रेजेंट थी वो एस्केप हो गए, कहाँ चली गई, लेफ्ट साइड में। अब उन, जब उन्होंने देखा कि ये एस्केप हो गई, एक सेल एस्केप होकर लेफ्ट साइड में चली गई, तब उन्होंने क्या किया, ये जो लूप प्रेजेंट था ये लूप को उन्होंने टाइटन अप कर लिया था ताकि आगे चल के कोई और सेल भी एस्केप ना हो पाए। तो उन्होंने जब ये लूप टाइटन अप कर ली, उसके बाद क्या हुआ, लेफ्ट साइड में अब न्यूक्लियस प्रेजेंट है। लेफ्ट साइड कैसी थी, नॉन न्यूक्लिएटेड, लेकिन एक सेल एस्केप हो गए लेफ्ट साइड में आ गए। अब जो सेल एस्केप हो गए लेफ्ट साइड में आ गए, तो फिर से ये जो न्यूक्लियस प्रेजेंट था ये न्यूक्लियस फिर डिवाइड होके होते गया, न्यूक्लियर डिविजन्स होते गए, सेल्स फॉर्म होते गए। बाद में उन्होंने ऑब्जर्व किया कि दोनों साइड से दो अलग-अलग लार्वा फॉर्म हुए। राइट साइड से एक लार्वा फॉर्म हुआ और लेफ्ट साइड से एक लार्वा फॉर्म हुआ। लेकिन जो राइट साइड का जो लार्वा था, जो राइट साइड का लार्वा था वो कैसे था, ओल्डर था as compare to left side का लार्वा। क्यों? क्योंकि राइट साइड में जो सेल डिवीजन, सेल डिवीजन थे वो लेफ्ट साइड से पहले ही शुरू हो गए थे, लेकिन लेफ्ट साइड में सेल डिवीजन कब शुरू हुए, सिक्सटीन सेल स्टेज के बाद न्यूक्लियर डिवीजन शुरू हुए। इसीलिए जो राइट साइड का लार्वा था वो ओल्डर था as compare to left side का लार्वा। अब उन्होंने देखा कि दो अलग-अलग लार्वा फॉर्म हुए और वो लार्वा भी कंप्लीट लार्वा था, ऐसा नहीं था कि कोई लार्वा एबनॉर्मल था या फिर कुछ डिफेक्ट था। दोनों लार्वा नॉर्मल थे और नॉर्मली उन्होंने उन दोनों ला-, लार्वा में ग्रोथ हो रही थी। तो उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाला एक्सपेरिमेंट वन से, तो बेसिकली उन्होंने ये कंक्लूजन निकाला कि जो अर्ली क्लीवेज के जो सेल्स होते हैं, अर्ली क्लीवेज के जो जितने भी सेल्स होते हैं वो सारे सेल जेनेटिकली आइडेंटिकल होते हैं। जे-, कैसे होते हैं, जेनेटिकली आइडेंटिकल होते हैं। अगर आपने अर्ली क्लीवेज के जो सेल्स होते हैं उन सेल्स में अगर आपने एक भी सेल आइसोलेट कर लिया, फॉर एग्जांपल आपने ये एक सेल है, ये एक सेल भी आइसोलेट कर ली और उसे अगर आपने ऑप्टिमम कंडीशंस दिए तो वो एक सेल भी कैपेबल है एक पूरा कंप्लीट लार्वा फॉर्म करने के लिए या फिर एक पूरा कंप्लीट ऑर्गेनिज्म फॉर्म करने के लिए। तो यही था एक्सपेरिमेंट वन का कंक्लूजन कि the cells of early cleavage of any zygote is, uh, each cell is capable of forming a complete larva or a complete organism because they contains, uh, identical genetic material. जितने भी अर्ली क्लीवेज के जितने भी सेल्स होते हैं वो जेनेटिकली आइडेंटिकल होता है और हर एक सेल कैपेबल होता है एक कंप्लीट लार्वा या फिर एक कंप्लीट ऑर्गेनिज्म बनाने के लिए। सो, ये था एक्सपेरिमेंट No.1 जो Spemann और Mangold ने एक, अ, परफॉर्म किया था।
in the salamander egg. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि एक्सपेरिमेंट नंबर क्या था, Experiment No.1 क्या था, उन्होंने कैसे कैसे परफॉर्म किया और Experiment No.1 से उन्होंने क्या कंक्लूजन निकाला। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। एक्सपेरिमेंट 2, थर्ड और फोर्थ हम आने वाले वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये था Experiment No.1 of Spemann and Mangold. और ये, अ, हम चारों, पहले चारों एक्सपेरिमेंट हम डिस्कस कर लेंगे। बाद में लास्ट ईयर के पेपर में जितने भी क्वेश्चंस आए होंगे रिलेटेड Spemann और Mangold के एक्सपेरिमेंट के रिलेटेड, वो हम डिस्कस करने वाले हैं। So thank you and please like, share and subscribe to my channel. Thank you.